नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं गाँव के स्टाइल में बहुत ही टेस्टी और देसी रेसिपी। उसके लिए हमने यहाँ लिया है एक कटोरी गेहूँ का आटा, आधा कटोरी मैंने यहाँ लिए बारीक वाली सूजी, तो आप यहाँ मोटी का भी यूज कर सकते हैं। एक कटोरी मैंने यहाँ चीनी ली है, तो चीनी की जगह आप यहाँ गुड़ का भी यूज कर सकते हैं और मीठा आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। एक टुकड़ा मैंने यहाँ लिया है सूखा नारियल और इसे मैंने इस तरह से चाकू से बारीक काट लिया है। दो छोटे चम्मच मैंने यहाँ लिया है सौंफ। तो इस रेसिपी में सौंफ का बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है, तो इसे आप ज़रूर डालें। एक बर्तन लेंगे, डालेंगे इसमें सबसे पहले गेहूँ का आटा, साथ ही डालेंगे सूजी, सौंफ को ऐड कर देंगे, डालेंगे कटा हुआ सूखा नारियल और ऐड कर देंगे चीनी को। इन सबको हम यहाँ अच्छे से मिक्स कर देते हैं। अब हम इसमें डालेंगे पानी। तो पानी हम एक साथ नहीं डालेंगे, थोड़ा-थोड़ा पानी यहाँ ऐड करेंगे और इन सबको यहाँ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो अभी हमें इसमें और पानी डालने की ज़रूरत है और इसे अच्छे से मिक्स कर देते हैं, जिससे कि इसमें गुठलियाँ गांठें ना रहें। तो मैंने देखिए इन्हें अच्छे से मिक्स कर दिया है। हमें इसे इतना ही गाढ़ा रखना है, इससे ज़्यादा पतला नहीं करना है। अब हम इसे 10 मिनट के लिए ढक कर के रेस्ट पे रखेंगे। 10 मिनट हो चुके हैं और हमारा जो गेहूं का पेस्ट है वो अच्छे से सेट हो गया है। तो अब हम इसे 7 से 8 मिनट एक ही दिशा में अच्छे से फेंटेंगे। इसे ऐसे फेंटने से जो हमारे पुए हैं वो बहुत ही जालीदार, सॉफ्ट और फूले फूले बनेंगे। तो इसे आप एक ही दिशा में अच्छे से फेंटें। कढ़ाई में मैंने दो बड़े चम्मच रिफाइंड ऑयल ले लिया है। तेल को हमें यहाँ अच्छे से गरम करना है। मैंने यहाँ एक ये चम्मच लिया है, तो इसमें हम गेहूँ के बैटर को डालेंगे और इस तरह से कढ़ाई में एक ही जगह हमें इसे डालना है। और इस तरह से हम जितने पुए हमारे कढ़ाई में आएँगे हम बना लेंगे। और आंच को अब हमें मीडियम रखना है। तो इसे आप चाहें तो हाथों से भी बना सकते हैं। तो देखिए यहाँ हमारे जो पुए हैं वो बहुत ही ज़्यादा फूले फूले एकदम पूरी की तरह बन रहे हैं और ऊपर से आप देख सकते हैं ये कितने जालीदार बने हैं। तो ये एक साइड से सिक गए हैं, तो पलटकर हम इन्हें दूसरी साइड से सेकेंगे और इस तरह से इन्हें हम गोल्डन ब्राउन होने तक अच्छे से सेक लेंगे। तो यहाँ जो हमारे पुए हैं वो सिक करके तैयार हैं। इन्हें हम एक थाली में निकाल लेंगे।
और इसी तरह से हम बाकी बचे हुए पेस्ट से भी यहाँ पुए बना करके तैयार करेंगे। तो इस तरह से हम चम्मच में भरेंगे और इसे हमें एक ही जगह पर डालना है, जिससे कि हमारे पुए हैं जो फूले फूले और जालीदार बने और ये फैले नहीं। तो आप देख सकते हैं सिकने के बाद ये किस तरह से फूल करके ऊपर आ जाते हैं। तो एक साइड सिकने के बाद हम इन्हें पलट करके दूसरी साइड से सेकेंगे। तो ये पुए भी हमारे अच्छे से सीख चुके हैं, इन्हें भी हम थाली में निकाल लेंगे। और इसी तरह से हम बाकी के पेस्ट से भी यहाँ पुए बना करके तैयार कर लेंगे। तो दोस्तों, आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी मुझे ज़रूर कमेंट में बताएँ। और ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो इस तरह से आप ज़रूर एक बार ये रेसिपी बना करके ट्राई करें। तो इस तरह से देखिए, यहाँ मैंने सभी पुओं को बना करके तैयार कर लिया है। इन्हें आप गर्मा गर्म ऐसे भी खा सकते हैं या फिर इन्हें आप आलू की सब्ज़ी के साथ या दही के साथ भी सर्व कर सकते हैं। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं और इसमें आप सौंफ को ज़रूर ऐड करें। इससे है जो पुए में बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। तो दोस्तों, आपको ये मेरी देसी रेसिपी कैसी लगी मुझे ज़रूर कमेंट करें और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।